C++ programming के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। हाय गाइस, आज के इस वीडियो में मैं area of rectangle का प्रोग्राम बनाने वाला हूं using class and object in C++। तो अगर आपको कोई भी Rectangle का एरिया फाइंड करना है तो आप इस प्रोग्राम के ज़रिए फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए प्रोग्राम को स्टार्ट करता हूं मैं। तो सबसे पहले मैंने आईओ स्ट्रीम हेडर फाइल को इंक्लूड करा है। ये C++ के हर एक प्रोग्राम में ये हेडर फाइल होता है। उसके बाद conio dot H header file, ये दो बेसिक हेडर फाइल है जो C++ के प्रोग्राम में हमें इंक्लूड करना होता है। अब हम क्या करेंगे, classandobject का यूज़ करके प्रोग्राम बना रहे हैं तो हमारे सामने ये बेसिक सिंटैक्स होना चाहिए, एक class होना चाहिए जहाँ पे हम Coding करेंगे और मेन फंक्शन होता है प्रोग्राम का बिगिनिंग और ending point. C++ के हर एक प्रोग्राम में हमें मेन फंक्शन लेना होता है। इसी मेन फंक्शन में हम class का ऑब्जेक्ट भी बनाएंगे। तो प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने class लिखा है। Class एक कीवर्ड है C++ में जिसे हम class को डिक्लेयर करने के लिए लिखते हैं। उसके बाद यहाँ पे class का एक नेम लेना होता है तो मैं ले लेता हूँ ए। यहाँ पे ए हमारे class का नेम है, आप कुछ भी नेम यहाँ पे ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, class के प्राइवेट सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे मैं दो इंटीजर टाइप का डेटा मेंबर बना लेता हूँ, एल कॉमा बी। एल हमारा डिनोट कर रहा है लेंथ को और बी डिनोट कर रहा है ब्रेथ को। हम लेंथ और ब्रेथ इनपुट करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि इसी लेंथ और ब्रेथ के अकॉर्डिंग हमारा एरिया कैलकुलेट हो रहा है कि नहीं Rectangle का। तो ये दोनों डेटा मेंबर प्राइवेट हैं बाय डिफ़ॉल्ट। अब हम एक एरिया नाम का वेरिएबल ले लेते हैं। इसमें हम क्या करेंगे, जो भी लेंथ ब्रेथ हम कैलकुलेट करेंगे उसे हम स्टोर कराएंगे इस एरिया नाम के वेरिएबल में। यही हमारा रिजल्ट स्टोरिंग का काम करेगा। तो ये तीनों डेटा मेंबर इंटीजर टाइप का है और प्राइवेट है। अब हम क्या करेंगे, मेंबर फंक्शन बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर लिख देता हूँ। यहाँ से class की बॉडी पब्लिक हो गई है। अब इस पब्लिक सेक्शन में मैं वॉइड Rectangle नाम का एक मेंबर फंक्शन ले लेता हूँ। तो मैंने लिखा वॉइड Rectangle। Rectangle हमारे मेंबर फंक्शन का नेम है, इसका रिटर्न टाइप वॉइड है। इसी मेंबर फंक्शन के अंदर हम अप-, हम अपना Coding करेंगे। तो सबसे पहले मैं यूज़र को एक मैसेज दे देता हूँ। तो मैं सी आउट में लिख रहा हूँ enter length and breadth of rectangle, length and breadth of rectangle. ये मैसेज आपको रन टाइम में आउटपुट स्क्रीन में शो होगा। आप यहाँ पे जो भी टाइप कर देंगे वो आपको मैसेज आउटपुट स्क्रीन में शो होगा। अब हम क्या करते हैं, सी इन ऑब्जेक्ट का यूज़ करके लेंथ और ब्रेथ को इनपुट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एल और बी को सी इन से इनपुट ले लिया है। यहाँ तक के प्रोग्राम में हमें एल के लिए एक वैल्यू और बी के लिए एक वैल्यू इनपुट करना होगा। जो भी वैल्यू हम इनपुट करेंगे Rectangle के लेंथ और ब्रेथ में, अब हम चाहते हैं कि उसी वैल्यू के अकॉर्डिंग हमारा एरिया कैलकुलेट हो Rectangle का। तो उसके लिए मैं यहाँ पे अब लॉजिक लिख देता हूँ, जो एक्चुअल लॉजिक होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। ये फॉर्मूला होता है area of rectangle का। और ये रिजल्ट कैलकुलेट होने के बाद मैं इसे स्टोर करा देता हूँ एरिया नाम के वेरिएबल में।
तो हमारा रेक्टेंगल का एरिया निकल चुका है। अब हम इस एरिया नाम के डेटा मेंबर को प्रिंट करा सकते हैं। तो मैं सी आउट लिखूंगा और यहाँ पे मैं area of rectangle लिख देता हूँ मैसेज। ये मैसेज बस ये डिनोट करेगा कि एरिया आ गया है रेक्टेंगल का। अब मैं एरिया नाम के वेरिएबल को प्रिंट करा देता हूँ क्योंकि हमारा जो फाइनल रिजल्ट है वो इसी में स्टोर हुआ है। तो हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है। अब हम मेन फंक्शन में जाएंगे और इस क्लास ए के लिए एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मैं क्लास का नेम लिख लेता हूँ ए और एक ऑब्जेक्ट का नेम ले लेता हूँ ओबीजे। तो क्लास ए के लिए ऑब्जेक्ट बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट से रेक्टेंगल मेंबर फंक्शन को कॉल करेंगे। तो मैं लिख रहा हूँ ओबीजे डॉट रेक्टेंगल। जैसे ही मैंने मेन फंक्शन में ऑब्जेक्ट से ओबीजे डॉट रेक्टेंगल फंक्शन को कॉल करा, रेक्टेंगल फंक्शन का जो डेफिनेशन हमने क्लास में दे रखा था ये पूरा फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। जैसे ही हम ऑब्जेक्ट से कॉल करें ये एग्जीक्यूट कर जाएगा। अब हमारा कोड कंप्लीट हो गया तो हम गेट सी एच फंक्शन का यूज़ करेंगे। स्क्रीन होल्डिंग के लिए हम टर्बो सी में इसका यूज़ करते हैं और C L R S C R function भी मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ। तो ये दोनों गेट सी एच और C L R S C R function conio dot H header file में है, एक स्क्रीन क्लियर के लिए और एक स्क्रीन होल्डिंग के लिए। तो कोड को सेव करते हैं और रन कराते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें लेंथ और ब्रेथ रेक्टेंगल का इनपुट करना होगा। तो मैं लेंथ इनपुट कर देता हूँ टेन और ब्रेथ इनपुट कर देता हूँ सिक्स। तो आप देख सकते हैं area of rectangle सिक्सटी आ चुका है। ये एकदम एक्यूरेट रिजल्ट है। यहाँ पे आप इस प्रोग्राम के ज़रिए रेक्टेंगल का एरिया फाइंड कर सकते हैं। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो हमारे प्रोग्राम को लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.